आज की हमारी recipe बहुत ही स्पेशल है और वो है हरी मिर्ची का ठेचा। ये एक महाराष्ट्रियन recipe है। ये एक तरह की मिर्च और लहसुन की चटनी है जो बहुत ही टेस्टी लगती है। आपके खाने का स्वाद बढ़ा देगी। आप एक दो रोटियाँ ज़्यादा ही खा लेंगे। तो चलिए आज की recipe को स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ सेविता और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए अब जल्दी से बनाते हैं हरी मिर्च का झणझणी ठेचा। झणझणी मतलब चटपटा। तो एक पैन ले लिया है, इसमें दो छोटे चम्मच जितना कुकिंग ऑयल डाल दिया है। और ये देखिए सौ ग्राम जितनी हरी मिर्चें ली हैं मैंने, अच्छे से धोकर पोंछकर। और ये वाली मिर्ची ज़्यादा तेज़ वाली नहीं है, फीकी ही है। आप चाहें तो तेज़ वाली भी यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा मिर्च खाते हो तो। तो तेल गरम होने के बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा। इसके बाद हम इसमें लहसुन डालेंगे। तो जितनी मैंने मिर्च ली है उसकी आधी मैंने लहसुन ली है। लहसुन से इस ठेचा का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है और लहसुन बहुत ज़रूरी है इसमें। देखिए लहसुन और हरी मिर्च दोनों डाल दी है मैंने और इनको अल्टी पल्टी करते हुए हम फ्राई कर लेंगे। इनका कच्चापन हमें दूर करना है। और अगर आप तेज़ वाली मिर्ची लेते हैं तो उसमें मूंगफली के भुने हुए दाने भी आप डाल सकते हैं छिलका निकाल कर, तो वो भी एक तरीका है। लेकिन ये वाली मिर्ची बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं है, बहुत तीखी नहीं है। तो देखिए इस तरीके से अल्टी पल्टी करते हुए हमने इनको फ्राई कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, गैस का फ्लेम कर देंगे बंद और इनको ठंडा होने देंगे। फिर मिक्सर जार में हम इन्हें दरदरा ग्राइंड करेंगे। तो ये देखिए मैंने गैस का फ्लेम अब बंद कर दिया है। तो मिक्सर जार में हम ये सब डाल देंगे ठंडा होने के बाद और बंद चालू करते हुए हमें ग्राइंड करना है। पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा सा ग्राइंड करना है हमें इसे। पेस्ट बना देंगे तो वो मज़ा नहीं रहेगा इस चटनी का, ठेचा का। मराठी में इसे ठेचा कहा जाता है। अब इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच लेमन जूस, नींबू का रस। और नमक ले लेंगे तो मैंने एक चम्मच नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। चलिए अब दरदरा ग्राइंड कर लेते हैं। और ये चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है, आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, टेस्ट कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी ये चटनी या ठेचा। तो देखिए यहाँ मैंने ग्राइंड कर लिया है दरदरा सा और इसमें लहसुन होती है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बहुत ही आसान है बनाने में। आपने देखा ठेचा एकदम रेडी है, तो इसे एक बाउल में हम निकाल लेंगे। अगर मेरी recipe पसंद आई हो तो लाइक तो बनता है और अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो लीजिए हमारा ठेचा एकदम रेडी है।
आप इसे ज्वार, बाजरा या मक्के की रोटी के साथ भी खा सकते हैं, जिसे भाकरी कहते हैं। महाराष्ट्र में ज्वार की रोटी को भाकरी कहा जाता है। चलिए अब मिलते हैं नए वीडियो में नई recipe के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।